Himachal की जनता पर। हर सिर पर आज डेढ़ लाख का कर्जा है और आज ये कह रहे हैं कि अब ये व्यय समिति बनाएंगे एक, इस चीज को देखने के लिए। 2017 में भी कहा था, अभी भी कह रहे हैं। पचास हजार बच्चों को अंग्रेजी सिखानी थी, एक भी नहीं सिखाई गई। यहाँ का जो कृषि विश्वविद्यालय था उसको सेंट्रल कृषि विश्वविद्यालय बनाना था, वो नहीं बनाया गया। पीजीआई का सैटेलाइट सेंटर हमीरपुर में बनना था, ये वादा था, वो नहीं हुआ। रेलवे लाइन ऊना से हमीरपुर आनी थी, उसकी नींव नहीं रखी गई, उसके बारे में कुछ नहीं हुआ। फ्री का हॉस्टल बनना था, ऐसे तमाम वो वादे हैं जो इन्होंने किए और एक भी पूरा नहीं किया। लेकिन हंसी की बात यह आती है, इस घोषणा पत्र में आठ लाख नौकरी का दावा कर रहे हैं कि बनाएंगे। पहले तो ये बता दीजिए पांच साल में कितनी बनाई? एक नौकरी बनाई नहीं, तिरसठ हजार पद खाली हैं। नौकरी के नाम पर पेपर लीक करने का काम किया है भाजपा ने।
आपने कहा Himachal प्रदेश के हर नागरिक के ऊपर डेढ़ लाख रुपए का कर्ज है। आपने कांग्रेस ने भी अपने चुनावी घोषणा पत्र में कहा है कि हर महिला को पंद्रह सौ रुपये पर मंथ देंगी और एक लाख भर्तियां करेंगी। इसके अलावा आपने एक ऐसा कॉर्पस फंड बनाने की भी बात की है ताकि Himachal के लोग हैं वो अपना स्टार्टअप फंड बनाने की कोशिश की। आप ये बताइए, जब Himachal प्रदेश में पहले से ही कर्जा चढ़ा हुआ है, ऐसे में कांग्रेस अपने वायदे कैसे पूरे करेगी?
मैं बताती हूं आपको, इक्यावन प्रतिशत जो कर्जा बढ़ाया भाजपा की सर, भ्रष्ट सरकार ने, आज तो सवाल ये बनता है पूछने का कि वो कर्जा उठाया कहां गया, ये पैसा इस्तेमाल कहां किया गया, ये सिर्फ भ्रष्टाचार में इस्तेमाल किया गया। क्या इससे एक भी उद्योग लगाया गया? क्या इससे एक भी नौकरी बनाई गई? क्या इससे एक भी कल कारखाना बनाया गया? क्या इससे एक भी ऐसी योजना बनाई गई जिससे गरीब का, महिला का, युवाओं का कल्याण हो? ऐसा नहीं किया गया। और इसीलिए जरूरी है समझना कि अगर दृढ़ इच्छा शक्ति हो तो आप बहुत कुछ कर सकते हैं। जो वादे हमने किए हैं, चाहे वो ओपीएस का हो, चाहे वो महिलाओं का हो, ये वादे हमारी सरकारों ने, राजस्थान और छत्तीसगढ़ की सरकारों ने करके दिखाया। राजस्थान के तो लोगों के अकाउंट में पैसा तक आ गया है ओपीएस का, और छत्तीसगढ़ के में भी आ जाएगा। दो रुपए किलो पर अगर हम गोबर खरीद रहे हैं छत्तीसगढ़ में, उससे आवारा पशुओं की समस्या का समाधान हो रहा है, और वही हम यहाँ पर करने की बात कर रहे हैं। कांग्रेस में इकोनॉमिक कमेटी की देखरेख के बिना हम कोई भी घोषणा पत्र में चीज नहीं डाल सकते हैं। इसका पूरा आकलन किया गया है, इन नंबर्स को स्टडी किया गया है और कैसे ज्यादा फंड जनरेट हो सकता है। एक बात याद रखिएगा, किसी भी स्टेट में, किसी भी इकोनॉमी में अगर आप नौकरी बनाते हैं तो उपभोग, निवेश सब कुछ बढ़ता है, और उसी के आधार पर हम ये बातें कह रहे हैं।
Himachal प्रदेश में अड़सठ सीटें हैं और आप कह रही हैं Himachal में साठ और आठ होगा, यानी कि साठ सीटें आप कांग्रेस को दे रही हैं। पांच ऐसे मुद्दे बता दीजिए आम आदमी से जुड़े हुए जिनको लेकर आप जनता से वोट मांग रही हैं।
बेरोजगारी, नंबर एक से नंबर दस मुद्दा इस समय देश का, Himachal छोड़ दीजिए, देश का मुद्दा बेरोजगारी। नंबर दो मुद्दा, तीन लाख सरकारी कर्मचारी हैं Himachal में, लगातार ओपीएस की मांग कर रहे हैं, सरकार के कान पे जू तक नहीं रेंग रही। महँगाई बहुत बड़ी समस्या है, हम कहते हैं पांच सौ रुपए में सिलेंडर मिलेगा, बारह सौ का बिक रहा है अभी सिलेंडर। जो पकौड़ा तलने वाला तेल कहते थे मोदी जी, वो सत्तर से दो सौ बीस पहुंच गया है, आटा बाईस से चालीस पहुंच गया है, दूध पैंतीस से साठ पहुंच गया है। कौन इसके बारे में बात कर रहा है? तो बेरोजगारी हो गया, ओपीएस हो गया, महंगाई हो गई। महिलाओं के बारे में बात करना, महिला सशक्तिकरण तब होगा जब महिलाओं का आर्थिक दृष्टि से थोड़ा सशक्तिकरण होगा, और इसलिए हम महिलाओं को पंद्रह सौ रुपए देने की बात कर रहे हैं। और जो युवाओं की हम बात कर रहे हैं, जो हम कह रहे हैं कि युवाओं के लिए नौकरियां बनेंगी, उनके लिए एक स्टार्टअप फंड होगा, मुझे लगता है Himachal की जनता के लिए बहुत जरूरी है।
आपने कहा भाजपा ने 40 उड़न खटोले उड़ाए, कांग्रेस भी उड़ा रही है लेकिन कम उड़ा रही है। अब ये बताइए कि Himachal प्रदेश में चुनाव प्रचार है वो सिर्फ प्रियंका गांधी वाड्रा के सिर पर है, बाकी नेता नदारद हैं अभी तक। सोनिया गांधी जी नहीं आई हैं या फिर राहुल गांधी भी चुनाव के मैदान से दूर हैं और विपक्ष जो सत्तारूढ़ है वो ये आरोप लगा रहा है कि देखिए बहन भाई की नहीं बन रही है, वो मदद के लिए नहीं आ रहे हैं यहाँ पे।
देखिए, आगामी हार से बौखलाकर बौराकर लोग बहुत सारी बातें कह देते हैं। मेरा अपना मानना, और क्योंकि मेरी दोनों से वार्ता होती है, आप एक बात शुरू प्रियंका गांधी के साथ कर सकते हैं और अगर वो बीच में बात छूट गई तो आप उसको बीच में राहुल गांधी जी के साथ कर सकते हैं और वो बात खत्म हो जाएगी। इतनी सामंजस्य दोनों में है, इतना प्रेम और आपसी जो एकजुटता होती है वो दोनों में है। तो इस तरह की बेतुकी और बेवकूफी की बातें भाजपा के नेता जरूर करेंगे। उनका यहाँ से टिकट कट गया, घर बैठा दिया गया, इसीलिए शायद उन्होंने इस तरह की बातें करी, बौखला गए बेचारे। आंखों में आंसू किस बात के आए ये मुझसे बेहतर आप जानते हैं। लेकिन जो आपने उड़न खटोलों की बात करी, ये देवभूमि है, जगहें दूर हैं, उड़न खटोले से जरूर प्रचार हो सकता है और करना भी चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है, हम भी करते हैं। लेकिन उसको एक इवेंट बना देना कि भाई हम चालीस हेलीकॉप्टर उड़ा रहे हैं, वो कहाँ थे चालीस हेलीकॉप्टर जब लोग यहाँ के परेशान थे, जब बच्चे यहाँ वापस आने थे। तो मुझे ऐसा लगता है कि प्रियंका गांधी जी लोगों के मुद्दों को से मुखरित हैं, लोगों के स्थानीय मुद्दों को लगातार उठाकर वो बात कर रही हैं और उसी के बारे में वो रैली भी जो अपनी कर रही हैं, चार चार रैली कर चुकी हैं, अभी पांचवी रैली करनी उनकी बाकी है, ये उसी के चलते हो रहा है। राहुल गांधी जी भारत जोड़ो यात्रा में है, इसलिए उनका आना संभव नहीं था, लेकिन जो मुद्दे वो वहां पर उठा रहे हैं, जो भाईचारे का मुद्दा, बेरोजगारी का मुद्दा, महंगाई का मुद्दा, वो जरूर Himachal की जनता समझ रही है। आज भारत जोड़ो यात्रा की बहुत जरूरत है इस देश को, ये देश बिखर नहीं सकता। और अंत में मैं इतना कहूंगी कि चाहे भूपेश बघेल जी हो, चाहे सचिन पायलट जी हो, तमामों हमारे नेता यहाँ पर आए, उन लोगों ने रैली करी, तमामों आ रहे हैं आज और कल में भी, हमारे अध्यक्ष जी भी आ रहे हैं आज। तो इस तरह की बात मुझे लगता है भारतीय जनता पार्टी के करने के लिए ठीक है, पर आप लोग ऐसे सवाल पूछें थोड़ा मुझे विस्मय होता है।
आम आदमी पार्टी आपके लिए एक चुनौती Himachal में उभर रही थी, लेकिन अब प्रचार से गायब है, नदारद है। आपको लगता है कि ये कांग्रेस के लिए राहत है?
न राहत है ना दिक्कत है, ना उनका यहाँ पे खाता खुलना है ना कहीं और खुलना है। असलियत यह है कि वो जुमलेबाजी में अगर कोई मोदी जी को पछाड़ सकता है तो वो सिर्फ अरविंद केजरीवाल जी हैं। बड़ी बड़ी लच्छेदार बातें करने में अगर मोदी जी का कोई सानी है तो अरविंद केजरीवाल जी हैं। और ये भी सच है कि जो कंटेंशियस इश्यूज होते हैं, जो जरूरी बातें होती हैं इस देश के बारे में, उस पर वो बिल्कुल चुप रहते हैं, एक शब्द नहीं बोलते हैं। लेकिन हाँ, मैं कुछ भी कहने से पहले ये जरूर कहूंगी कि सोलन के अपने रोड शो में पंजाब के टीचर्स को भाड़े का टट्टू कहना, ये पंजाब की अस्मिता पर उन्होंने सवाल उठाया है और उसका जवाब वो देश में जहां जाएंगे वहां मिलेगा।
आप एक बात बताइए कि बागी कांग्रेस में भी है, भाजपा में भी बागी हैं, आपको लगता है कि अब की बार चुनाव में बागी एक बड़ी भूमिका निभाएंगे? हो सकता है वो किंग मेकर भी साबित हो।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी को अभी तक लगता था कि कठपुतलियों से सरकारें भी चल जाती हैं, कठपुतलियों से मुख्यमंत्री भी बदल जाते हैं और जिसका मन आएगा वो डेढ़ लोगों का, उसका वो टिकट काट देंगे। तो Himachal में जो लोग बागी हुए और जो चुनाव लड़ रहे हैं, ये बिल्कुल साफ हो गया कि भारत जोड़ो यात्रा से लोगों के मन का डर निकल गया है। कोई नहीं डरता, मोदी जी कहे तो कुछ कहें। अब तो नड्डा जी नाकाम हो गए, मोदी जी को खुद फोन उठाकर लोगों को फोन करना पड़ रहा है, चुनाव ना लड़ो। पद की गरिमा तो गटर में चली गई है और चुनाव संहिता का उल्लंघन भी कर रहे हैं, लोगों को प्रभाव डालकर कि चुनाव मत लड़ो, लेकिन कोई सुनने को तैयार नहीं है। मुझे लगता है राजनीति महत्वाकांक्षा का नाम है। अगर कोई क्षुब्ध होकर चुनाव लड़ना चाहता है हमारी पार्टी से भी तो हम इसका विरोध नहीं करते हैं, लेकिन हमारे यहाँ से कोई आपको फोन करके धमकाते हुए नहीं दिखेगा।
आम आदमी पार्टी करिए, गुजरात में कांग्रेस को सिर्फ पांच सीटें आएंगी, आपका आकलन क्या कहता है?
अरविंद केजरीवाल जी, जैसा मैंने आपको बोला कि मोदी जी को अगर कोई पछाड़ सकता है जुमलेबाजी में तो अरविंद केजरीवाल जी हैं। अरविंद केजरीवाल जी की अगर हिम्मत है तो वो पंजाब जाके आज मुझे दिखा दें। पंजाब में law and order has completely broken down. Punjab में प्रो खालिस्तानी रैलीज जबरदस्त तरीके से हो रही हैं। पंजाब में ड्रग की समस्या सिर चढ़कर बोल रही है और अरविंद केजरीवाल जी गुजरात जाकर और यहां कर लच्छेदार बातें करेंगे, उनको तो सबक जनता सिखाएगी।